हलो फ्रेंड्स मैं राखी और राखी की मज़ेदार अस्वे में आपका स्वागत है आज मैं बिल्कुल नए तरीके से चंदरकला मिठाई रसगुला चंदरकला बना रही हूँ जो बहुत ही स्वाधिस्ट और मज़ेदार होती है और यह हर किसी को पसंद आती है तो चलिए हम इसे बना लेते हैं तो सबसे पहले हम एक मिक्सी के जार में 5-6 टेबल स्पून चीनी अड़ करेंगे और 4 हड़े इलैक्ची को हम छिलका हटा कर अड़ करेंगे और अब इसे हम पीस करके फाइन पाउडर बना कर तयार करेंगे तो देखिए मैंने इसका पाउडर बना लिया है और यहां पर मेरे पास लगवग एक कप छेना है जिसे मैंने एक किलो दूर से बनाया है इसे भी इस पीसी हुई चिनी के साथ एड़ करूँगी और मिक्सी का एक चकर लगाऊंगी जिससे इसका एक अच्छा सा पेस्ट बनकर तयार हो जाएगा तो देखिए मैंने इसे पीस लिये हैं और आप देख सकते हैं कि इसका कितना अच्छा पेस्ट बनकर तयार हुआ है तो मैं इसे एक बाउल में ट्रांसफर कर लूँगी आप इस पेस्ट को हम दो भागों में बातेंगे तो एक में थोड़ा सा ज्यादा रखेंगे एक में थोड़ा सा कम रखेंगे अब कम वाले भाग में हम दो छोटी चमच रोज शिरप एड़ करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे अब मैंने कुछ काजू बदाम और पिस्ता को बारिक बारिक कट कर लिये हैं अब मैं इसमें से थोड़ा सा गार्निसिंग के लिए छोड़ करके सारे के सारे सफेद वाले भाग में एड़ करूंगी तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यह बाउल जो है सो मेरा छोटा पर रहा था तो मैं इसे बरे से बाउल में ट्रांसफर कर ले रही हूँ अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हमें चाहिए रसुल्ला तो अब इसमें से हम एक रसुल्ला लेंगे और इसे हम दोनों हत्वेलियों के बीच रख करके हलके हाथों से दबाएंगे और इसका सारा रस निकाल लेंगे अब इसे हम चाकू से बीचो बीच काट लेंगे और नीचे में हम जुरा हुआ रहने देंगे इस तरह से देखिए और इसे हम एक प्लेट में रख लेते हैं और इसी तरह से जितनी जरुड़ात हो उतनी रसगुले हम कट करके तयार करेंगे अब हम लेंगे बटर पेपर और जितनी जरुड़ात हो उतना हम काट कर अलग कर लेंगे अब इस बटर पेपर को हम कुछ इस तरह से मोर लेंगे तो मैंने 6 रसगुले काट कर रखे हैं तो मैं इसका 6 पीस बनाऊंगी तो मैंने बटर पेपर से 6 गोल पेपर काट लिये हैं अब इस कटे हुए पेपर को हम एक प्लेट में फैला कर रखेंगे अब इस रोजवाले मिश्रन से हम इस पर एक राउंड लगाएंगे इस तरह से राउंड बनाएंगे आप चाहो तो इस पर चंद्रकला का डिजाइन भी बना सकते हो जिस तरह का चंद्रकला का जो जॉइंट होता है डिजाइन होता है उस तरह का तो अब हम इस रसगुले में सफेद वाले भाग की मिश्रन को हम इसमें भर लेंगे इस तरह से और इसे हम अच्छे तरह से बंद कर देंगे और इसे हम रख लेंगे और इसी तरह से हम सारे रसगुलों को भर कर तयार करेंगे अब इस पर हम थोड़ो थोड़ा चांदी वर्क लगाएंगे तो सारे रसगुलों पर मैं लगा लेती हूँ अब मैं इस पर बचाए हुए ड्राइ फूट्स को एड़ करूंगी तो लिजे फ्रेंट्स हमारे बहुत ही मज़िदार रसगुला चंदर कलाबंगर के तयार हो चुका है तो फ्रेंट्स अगर आपको मेरी या रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज मिरे वीडियो को लाइक करें ज्यादा से ज्यादा सेयर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कराना भूले तो फ्रेंट्स मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ अगले वीडियो में तक तक के लिए बाई